हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins my world. इसके पहले भी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाई थी जो कि placenta के पोजीशन के ऊपर थी, तो दो तीन वीडियो है तो आप ज़रूर देख लीजिएगा। लेकिन एक स्पेसिफिक वीडियो की मैं बात कर रही हूँ जिसमें मैंने बताया था कि पोस्टीरियर बेटर होता है या एंटीरियर बेटर होता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चंस आ रहा था कि कौन सा बेटर होता है। तो देखिए किस रिस्पेक्ट में कौन सा बेहतर है या किस रिस्पेक्ट में कौन सा बेहतर है वो आपको वीडियो देखने के बाद ही समझ में आएगी। तो एक बार वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, या तो फिर आप होम पेज पे भी जाके सर्च कर सकते हैं। और आज की वीडियो में भी हम लोग उसी को थोड़ा ऐड कर रहे हैं, क्योंकि देखिए बहुत सारे लोगों का ये भी क्वेश्चन होता है कि क्या placenta के पोजीशन से बच्चे की डिलीवरी में किसी तरह का कोई कोरिलेशन है या नहीं। क्योंकि देखिए बच्चे की जो डिलीवरी होती है या तो नॉर्मल होगी या तो c section होगी, तो उससे जो placenta का पोजीशन है क्या उससे किसी तरह का कुछ प्रभाव है? तो देखिए इसका सबसे बड़ा आंसर है कि जी हाँ है, प्रभाव है। क्योंकि देखिए जो भी आपकी placenta की पोजीशन रहती है और बच्चे की नॉर्मल डिलीवरी होना, जैसे बच्चा अगर नॉर्मल डिलीवरी कब होती है, जब उसका हेड डाउन होता है, यानी कि उसका सर नीचा होता है, और अगर हो सके तो जो placenta की पोजीशन है अगर वो एंटीरियर साइड में रहेगी तो जिससे ज़्यादा चांसेस बनते हैं कि जो बच्चे का हेड डाउन है या फिर वो पेल्विक रीजन में बहुत आराम से सरकता हुआ आ सकता है उस केस में। लेकिन अगर placenta की पोजीशन जो भी हो, देखिए कुछ इजी की बात कर रही हूँ और कुछ थोड़ा सा डिफ़िकल्ट, ऐसे प्रोसेस कुछ भी हो सकता है, लेकिन बच्चा अगर ब्रीच पोजीशन में रहेगा वो एक एक्सट्रीम केस ऐसी हो जाती है, अगर बच्चे ने अपना हेड डाउन नहीं किया है तो ज़्यादा चांसेस ये बनते हैं कि c section delivery होगी। लेकिन ये भी कह पाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि अगर मान लीजिए लास्ट लास्ट टाइम पे भी अगर फेवरेबल कंडीशन मिल जाती है, बच्चा सही पोजीशन में आ जाता है, placenta का भी पोजीशन लो लाइन वगैरह नहीं होता है, तो ज़्यादा चांसेस बनते हैं कि नॉर्मल डिलीवरी आसानी से हो जाती है। तो वो डिपेंड करता है कि आप, आपकी जो placenta की पोजीशन है वो क्या है, या फिर बहुत सारे डॉक्टर्स और गायनेकोलॉजिस्ट भी ऐसा करती हैं कि अगर सिंगल बेबी भी रहता है तो उसकी पोजीशन वो सेट कर देती हैं। तो इसलिए आप लोग को घबराना नहीं है, चाहे डिलीवरी आपकी c section से हो या नॉर्मल डिलीवरी हो, बस आपका और आपके बच्चे का स्वस्थ रहना ज़्यादा ज़रूरी है। और ज़्यादा से ज़्यादा यही कोशिश करना है कि आप नियमित तौर पे थ्रू आउट द pregnancy आपको एक्सरसाइजेज़ वगैरह करनी है। और उसके ऊपर भी मैं आपको डिटेल वीडियो बनाया है मैंने कि कौन सी एक्सरसाइजेज़ आपको नहीं करनी है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, तो उसको भी आप ज़रूर चेकआउट करिएगा। क्योंकि देखिए सारे एक्सरसाइजेज़ आपके लिए हेल्दी हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, आपको कुछ कुछ पोजीशन का ध्यान रखना पड़ता है। कोई कोई से ऐसे योगा होते हैं जो आपके बच्चे की हेड डाउन करने में मदद करते हैं या फिर आपको नॉर्मल डिलीवरी होने में काफ़ी मददगार साबित होते हैं। तो एक बार आप ज़रूर चेकआउट करिएगा, वो सारे वीडियोस आप ढूंढिए, आपको ज़रूर मिल जाएंगी।
और रहा रही जहाँ तक बात आपकी डिलीवरी की, तो चाहे कोई सा भी प्रोसेस हो, आपका और आपके बच्चे का स्वस्थ रहना काफ़ी ज़रूरी है। तो होप आपको मेरा ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। चैनल अच्छा लग रहा है, वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो चैनल के साथ जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए मुझे। बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस दूंगी, इसका मैं प्रॉमिस करती हूँ। Thank you so much for watching Twins My World.